गैस सिलेंडर पर सब्सिडी चाहिए तो करवाएं ई-केवाईसी, एजेंसी पर ले जाना होगा गैस कार्ड आधार। हटा 31 मार्च अंतिम दिन, उसके बाद बुकिंग के बाद उपभोक्ता के खाते में नहीं आएगी सब्सिडी। घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर पर उपभोक्ताओं को योजना के तहत सब्सिडी के रूप में राशि सीधे खाते में आ रही है। 31 मार्च बाद उन्हीं खातों में सब्सिडी आएगी जिन्होंने आधार कार्ड से गैस कनेक्शन की ई-केवाईसी करवा ली है। सरकार ने सभी उपभोक्ताओं की ई-केवाईसी करवाना अनिवार्य कर दिया है। इसके लिए संबंधित गैस एजेंसी पर कर्मचारी आधार कार्ड से ई-केवाईसी कर रहे हैं। विशेषकर डीबीटी एल गैस सब्सिडी से जुड़े सभी उपभोक्ताओं को गैस एजेंसी पर पहुंचकर अपना बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण 31 मार्च तक करवाना जरूरी है। ऐसा नहीं करने पर नए साल में उपभोक्ताओं को किसी भी प्रकार की सब्सिडी नहीं मिल पाएगी। Ministry of petroleum and natural gas Bharat सरकार के निर्देशानुसार डीबीटी एल गैस सब्सिडी से जुड़े उपभोक्ताओं के लिए जिले में ई-केवाईसी अभियान चलाया जा रहा है। गैस बुकिंग के दौरान उपभोक्ताओं को मोबाइल पर ई-केवाईसी करवाने के लिए मैसेज भी भेजे जा रहे हैं, जिससे समय पर प्रत्येक घरेलू गैस कनेक्शन उपभोक्ता ई-केवाईसी करवाएं और उन्हें बाद में दिक्कत नहीं हो। एक दिसंबर से अभियान शुरू कर दिया, लेकिन गैस कनेक्शनधारी इसमें कम रुचि ले रहे हैं। गैस एजेंसी संचालकों का कहना है कि समय पर ई-केवाईसी नहीं करवाई तो उन्हें मिलने वाली सब्सिडी बंद हो जाएगी। HP gas agency manager Dinesh Patel ने बताया कि गैस रिफिल करने या नए कनेक्शन वाले उपभोक्ताओं को संबंधित एजेंसी जाकर आधार प्रमाणीकरण करवाना होगा। इसके लिए एजेंसियों की ओर से उपभोक्ता अपनी संबंधित गैस एजेंसी पर आधार कार्ड लेकर जाएं, जहां बुकिंग काउंटर पर बैठे कर्मचारी द्वारा बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन कर दिया जाएगा। इसके लिए उपभोक्ता को कहीं पर भी भटकने की जरूरत नहीं है। डिलीवरी अब डीएसी नंबर यानी वेवर डिलीवरी ऑथेंटिकेशन कोड के आधार पर दी जा रही है।
खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। नागपुर के सुप्रसिद्ध चर्म रोग एवं सौंदर्य विशेषज्ञ डॉक्टर गौरव खंडायत, फंगल इन्फेक्शन के स्पेशलिस्ट। मिलने का समय प्रति माह के चार तारीख को सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक। मिलने का स्थान Agrasen medical and general stores, Diwali वाले के बाजू में पेट्रोल पंप के सामने Hatta. Mobile number nine five eight nine two four three two four four. धन्यवाद।
खबर हटा के चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट शेयर करें। घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं। अपने क्षेत्र से जुड़ी ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। आप सभी का धन्यवाद। Deepak Patel, mobile number eight six zero two one seven nine seven one two.